जय श्रीकिष्णा दोस्तों जनमाष्ट में आ गई है तो में लड़ु गोपाल की प्रिये भोग की रेशपी शेयर कर रही हूँ जिनमें मैं तीन भोग बना रही हूँ जो उनको बहुँ जादा प्रिये हैं तो सबसे पहले हम बनाएंगे धनिया पंजीरी उसके लिए मैंने ले लिये हैं कुश ट्राइफ फ्रूट्स काजू बादाम मखाना और यह है धनिया पाउडर जो हम मसाले में यूज करते हैं धनिया पाउडर यह वही है और पिसी हुई चीनी इन सारी चीजों को ले लेना है और उसके बाद मैंने ले लिया है काली मिर्ची और इलाइची का पाउडर जिसको मैंने अच्छे से पीस लिया था इन सारी चीजों को हम ले लेंगे फिर उसके बाद मैंने रख लिये एक कढ़ाई और मैं पहले करूँगी ड्राइफ फ्रूट्स को फ्राई तो जो तीन प अच्छी का होना चाहिए तब ही अमारी जो धनिया पंजीरी है वो बहुत जाना श्वादिस्ट बनेगी इसको धीमी धीमी आज पर हमको भूनते रहना है जब तक कि कलर चेंज ना हो जाए और बहुत अच्छी सी खुसबूना आने लगे तो देखिए पंजीरी के लिए धनिया पाउडर हमारा बहुत अच्छे से सिख गया है और आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो गया है तो इसको रख देते हम ठंडा करने के लिए उसी कडाई में मैंने और घी डाल दिया है तो हम दूसरी पंजीरी की तैयारी कर रहे हैं तो घी में मैंने डाल दिया एक कटोरी गेहू का आटा और आटे को भी हम बहुत अच्छे से भूनते रहेंगे जब तक कि अच्छा सा कलर न हो गया है तो इसी जगे पर हम गयस की फ्लेम को कर देंगी बंद और आटे को रख देते हैं ठंडा होने के लिए जब ताग इहू का आटा ठंडा हो रहा है हम बना लेते हैं धनिया पंजीरी तो ध्यान रहे आटा और धनिया पावडर ठंडा हो ना इच्छी पाउडर और जो काली मिच्ची का पाउडर है वो डाल देंगे और इन सारी चीजों को बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है तो जो भोग हम बना रहे हैं तीन तरह का ये सिर्फ 10 मिनट में बन कर तयार हो जाता है तो आप लोग जलूर ट्राइ करना तो देखिए धन पंजीरी बहुत ही स्वादिस्ट लगती है और लड्डू गोपाल की बहुत जादा प्रिये है तो जो ड्राइफ रूट्स हमने फ्राइ करके रखे हुए थे उनको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था और वो मैं डाल दूंगे और ये है तुलसी डल इस सब मीठा लड्डू गोपाल को खिलाना चाहते हैं उस अकोर्डिंग आप चीनी इसमें एड कर दें और इसको भी बहुत अच्छे से मिक्स कर दें तो चीनी हमारी मिक्स हो गई है तो एक और मेने बुड़न की कटोरी ले ले लिए लड्डू गोपाल के लिए तो उसमें ड पउल पंजीरी और इस पर भी जो हमने ड्राइफ फ्रूट्स फ्राइ करके रखे थे में दाल दूंगी तो जो हम छपन भोग लगारते हैं उन ही मैंसे यह वाली जो पंजीरियां है यह उन में गिन्ती में आती है और धनिया पंजीरी की भी बहुत बड़ी कहानी है उसके पीछे भी कई सारे राज है तो आटा पंजीरी हमारी बन गई और उसमें से जो पंजीरी का आटा बचा था उसमें मैंने डाल दिया है सारे ड्राइब फ्रूट्स और घी तो ये तीसरा भोग हम तैयार कर रहे हैं उस आसा पॉल ले लिया था और इस तरीके से लड़ू हमको बना कर तैयार कर लेना है तो लड़ू गोपाल का वो प्रशाद बनाना बहुत ही आसान होता है जो उनको बहुत जाना प्रिये है तो देखिए गोल गोल लड़ू हमारे बन कर तैयार हो गए हैं तो मैं आप लोगों लड़ू ड्राय फ्रूट्स वाले तो मैं आप लोगों से आज तीन तरह के भोग की रेश्पी शेयर कर रहे हूं अगर आप लोगों के लिए और भी भोग प्रशाद की रेश्पी शेयर करूंगी अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकोन को जरूर प्रेस कर देना जिससे आने वाली वीडियो की नोर्टिफिकेशन आपको मिलती रहे तो देखिए तीनो भोग प्रशाद हमारे बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो गए हैं तो इस वार जनमस्ट मी पे आप मेरे तरीके से धनिया पंजीरी आटा पंजीरी और पंजीरी के लड़ू बना कर देखिए फिर मुझे कमेंट में बताईएगा कि आपको बनाने में क कैसे लगे और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना शेयर करना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बिलकुल मत भूलना तो मिलती हूं किसी अलग भोग परशाद के साथ